परका जोहां हर्याना कैबिनेट की आज एहम बैठक है दिरसल मुख्य मंतुरी नायप सिंग सैनी की अधिक्षिता में ये बैठक होनी है 11 बज़े हर्याना सच्छवाले में ये बैठक होगी बैठक में कई एहम मुद्दों पर चर्चा हो सकती है बड़ी कबर आपको बता दे जहां मुख्य मंतुरी नायप सिंग सैनी की अधिक्षिता में ये बैठक है 11 बज़े हर्याना सच्छवाले में ये बैठक होगी बता दे कि बैठक में कई एहम मुद्दों पर चर्चा की जा सकती है हर्याना कैबिनेट की चुकि आज एहम बैठक बुलाई गई है हाला कि किन मुद्दों पर ये चर्चा होगी इस बैठक में किन एहम मुद्दों को शामिल किया जवाएगा ये देखने वारी बात होगी लेकिन इस दोरान मुखी मंत्री नायव सिंग सैनी के अर्धिक्षिता में ये बैठक होनी है बता दे कि 11 बजे हर्याना सिल्व सचिवाले में ये बैठक होगी बैठक में कई एहम मुद्दों पर चर्चा की जवाएगी चुकि अगले चोरन का चुनाव हर्याना में होना है और ऐसी में चुनावी रन्नीती भी इस बैठक में चर्चा का विशे रह सकती है चुकि क्या कुछ चर्चा का विशे होगा ये बैठक के बाद ही सामने आएगा कि इन मुद्दो को बैठक में शामिल किया जुएगा कि इन एहम मुद्दो पर चुछा की जा सकती है इस बैठक में ये भी देखने वाली बात होगी लेकिन फिलाल बड़ी कबर आपको बता दी जो हम मुख्य मंत्री नायप सीम सैनी के अंधिर्जिता में आज 11 बज़ोए हर्याना सीविस हचवाले में बैठक बुलाई गई है और खबर पर जादा जौन करी के लिए हमारे साथ हमारे असोसियेट एटर अनिल कुमार जी फोन लाइन पर जोड़ गया अनिल जी लोग सभा चुनाओ में जादा समय नहीं रह गया है अब अगले चुरन में हर्याना में चुनाओ होना है और ऐसे में आज 11 बज़े हर्याना सिविज अचवाले में बैठक बुलाई गई है कई एहम मुद्दो को चर्चा का विशा इस बैठक में बनाया जो सकता है किन मुद्दो को लेकर के चर्चा की जाएगी बैठक में जी आज मुख्यमंतिर नायव सिंग शैनी की एजक्ता में हर्याना मंत्री मंदल की बैठक होगी और बैठक 11 बज़े हसा में निधारित किया गया है और इस बैठक में कई एहम मुद्दो पर चर्चा हो सकती है अचार सहीता लगी हुई है अगर कोई भी सरकार फैसला लेती है तो उसके लिए चुनाव योग से उनको अनुमति लेनी होगी अब देखना होगा कि बैठक में क्या जंडा आता है और क्या फैसले लिए जाते हैं च्छे चारिए बहुत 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 शुक्रिया अनल जुए तमाम जान करें माई दर्शकों तक पहुंचाने के लिए